सेटेलाइट लाउंच उर्सत गंज आज अपना सेटेलाइट लाउंच कर रहा है साइंटिस्ट के कई सालों के मेहनत का नतीजा है ये ये सेटेलाइट जमीन में छुपे सब नुटिरेनियम पदार्थ को ढून लेगा और देश में पावर की समस्या खत्म हो जाएगी जो देश के लिए बहुत अच्छी बात है नहीं ये सेटेलाइट नुटिरेनियम मेटल नहीं ढून पाएगा नुटिरेनियम मेटल की खान हमारे पहारों के आसपास है और मेटल मैं निकाल रहा हूँ मैं दुनिया की सारी पावर्स अपने कबसे में करना चाहता हूँ इंबक्टू येस बॉस बोलिए जाओ और देखो ये सेटेलाइट स्पेस में नहीं जाना चाहिए मैंने एक स्पेस शटल बनाया है उसमें जाओ और उस सेटेलाइट के रॉकेट की मशीन जाम करतो बॉस वो पुरसत गंज का सेटेलाइट है रोबो बॉइ ज़रूर उसका प्रोटेक्शन करेगा उनका सेटेलाइट तो बरबाद नहीं होगा हलेकिन अपने शटल के बरबाद होने के पूरे चांसेश है बॉल्लो की दुम तुम्हारी बस का कुछ नहीं है एस्टो बॉट मेरी स्पेस शटल में जाओ और फुरसत गंज के सेटेलाइट के रॉकेट की मशीन को जाम कर दो अगर फीर दर रॉबो बॉइ रास्ते में आए तो उसे भी खात्म करता हो ओके बॉस इस सुपर दूपर देंजरिस बॉस अब ये फुरसत गंज के साटलाइट को रोकेगा ये स्पेस के लिए बनायागिया खास रॉबोत है ये जीनिस बॉस सुपर दूपर चीनियस शी इस राइट बॉस शी इस राइट वीर इमली देखो फुरसत गंज का सैटलाइट लाँच होने वाला है वीर सैटलाइट अंतरिक्ष में कैसे जाएगा सैटलाइट के बीचे रोकेट लगा होता है वही रोकेट सैटलाइट को अंतरिक्ष में लेकर जाता है रोकेट की क्या जरूवत थी? मैं तो ऐसे ही सैटलाइट को अंतरिक्ष में भेज सकता हूँ जिन्टू ये काम साइंटिस्ट और साइंस का है इसमें जादू की मदद नहीं चाहिए और वैसे भी अगर तुमारे जादू से सैटलाइट उपर गया तो कहां बहुचेगा ये किसी को नहीं पता तुम तो हमेशा मेरा मजा की उड़ाते रहते हो मैं जा रहा हूँ बच्चो देखो अब बस थोड़ी ही देर में सैटलाइट लॉंच होने वाला है ये ओपर जाके जमीन के अंदर छुपे हुए नुटिरेनियम नाम का खास मिनरल ढून लेगा जिसमें प्लैटिनम और यूरेनियम से ज़ादा पावर होती है अग ये जेंटलमन, फाइब सेकंद्स ते गो फाइब, फॉर्ट, फ्री, टू, वाण अब रोकेट का इंजन जाम हो जाएगा और सेटलाइट कभी उपर नहीं पहुत पाएगी अरे, ये क्या? लगता है रोकेट का इंजन जाम हो गया है और ये सेटलाइट कभी भी क्राश हो सकता है कितने सालों की महनत बेकार हो जाएगी अभी अभी मिली जानकारी के अनुसार रोकेट का इंजन जाम हो गया है और सेटलाइट नीचे गिर रहा है फुरसत गंज में जहां भी गिरेगा, वहां प्लास्ट होके बहुत नुकसान होने की संभावना है. स्टाइन्टिस्ट की दस साल की मेहनत बेकार हो गई. डोंट वरी दादा जी, उनकी मेहनत बरबाद नहीं होगी. एस्ट्रोनाट सूट अन! एस्ट्रोनाट सूट आउन हे रोबो बॉइ रोबो बॉइ हमेशा की तरह आसमान में रोबो बॉइ मुसीबत की घरी में मदद के लिए आ गया है क्या वो रॉकेट को रोक पाएगा बॉके रॉकवर जची के डुके लॉके बॉके बॉके बॉस यह अच्छानक कौन आ गया यह कौन है जो रोबोगाई को रोपने की कोश्च कर रहा है यह सटेलाइट ठीक से काम कर रहा है उसने सिगनल्स भेजना शुरू कर दिया है फीर लोगँ पाटरी में यहाथ प्रोलाण के जो से वाद्री गच्राइब है लो बैटरी लो बैटरी दादाजी दादाजी मेरी बैटरी लो हो रही है वीव किसी भी सेटलाइट पे जाके चार्ज कर लो जल्दी ओ नो वीर के हाथ का बैटरी कनेक्टिंग वायर तूटके अलग हो गया है वीर होश में आओ अपना वायर चोड़ो कोशिश करो अपना दोछ़ कोशिश गुलब्र जो पुलब्रूदू प्रियर जैसे ही यह ग्रीन लिक्विड इसबॉक्स में पनागा! जाएगी तुम हमेशा के लिए लिक्विड फ्रीज हो जाओगे वीर का बैटरी कनेक्टिंग वायर जब तक नहीं चुड़ेगा तब तक कुछ नहीं हो सकता एक रास्ता है वो लिक्विड जैसे ही उन तूटे वायर्स को टच करेगा वायर कनेक्ट हो जाएगा और कुछ देर के लिए वीर को होश आ जाएगा क्योंकि बैटरी क्रंट फ्लो पूरा हो जाएगा लिक्विड आने तक इंतसार करना होगा फीर अपने हाथ के बैटरी कनेक्टिंग वायर को चोड़ो जल्दी और उस बॉक्स से बाहर आओ वरना फ्लीज हो जाओगे कि अधिए उस रोबोट ने सेटलाइट में बॉम फिक्स किया है चल्दी जाओ उसे निकालो सिर्फ पंद्रा सेकिंड बाकी है अधिए एस्टरबोट आजवीर बच्णा नहीं चाहिए अधिए गफangen कि अधिए भी ऐस प्या जाओगे छीम जा है हुआ हुआ प्राइ भाप से गाह्नालों! NOOOO jon yht! यूह भाह्न! य थ believer AT एकानलों यूह الحंदानी डिस दो है! झाल झाल